जय माता दी ऑल। और वो रिजल्ट से एक दिन पहले वाली फीलिंग अलग ही फीलिंग होती है यार, बाय गॉड सही में अलग ही फीलिंग होती है। दिमाग सातवें आसमान पे होता है या नौवें आसमान पे होता है। और जो लोग कहते हैं ज़िंदगी में कभी डर नहीं लगता, उनको भी समझ में आता है कि डर क्या चीज़ होती है। और आपसे पूछना चाहता हूँ, मम्मी पापा को बता दिया ना आपने कि कल रिज़ल्ट आने वाला है, चाहे आप सी एस एग्जीक्यूटिव में हो या सी एस प्रोफेशनल प्रोग्राम में हो, पता होगा ना सबको। प्रोफेशनल प्रोग्राम वाले स्टूडेंट्स को, ये पेरेंट्स को तो पता ही होगा। जो एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम में भी नए नए आए हैं, सी एस ईट पास करके पहला अटेम्प्ट दिया है, आई होप उन्होंने भी अपने मम्मी पापा को बता दिया ना कि कल रिजल्ट आने वाला है। मामा का, चाचा का, मामी, चाची, मासी का किसी का फ़ोन आया कि बेटा कल रिजल्ट आने वाला है, सुना है ऐसे तुम्हारा रिजल्ट आने वाला है। और कभी ऐसा लगा कि यार बर्थडे पे तो विश कोई करे ना करे, रिजल्ट वाले दिन तो विश मतलब पूछ ही लेते हैं। हाँ, और जिन लोगों को सी एस एग्जीक्यूटिव में कुछ वक्त हो गया है या प्रोफेशनल प्रोग्राम में हो गया है तो उनके तो पूरे ख़ानदान को मालूम है 25 फरवरी आने वाली है, 25 अगस्त आने वाली है। अच्छा, किसी फ्रेंड का रोल नंबर मांगा कि तेरा लॉगिन करके मैं देख लूँगा, या तुम्हारा किसी मतलब किसी फ्रेंड ने तुम्हारा लॉगिन मांगा कि मैं तुम्हारा रिजल्ट देखकर बताता हूँ, अपना रोल नंबर शेयर किया किसी के साथ कि तुम देख लो। और जो अभी जिनके एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम का पहला ग्रुप है, पहली पहली नई नई फीलिंग है, फर्स्ट फीलिंग वो तो अलग ही होती है, पहला पहला प्यार है, पहला पहला एग्ज़ाम दिया है। और जिनका दूसरा एग्ज़ाम है, तीसरा एग्ज़ाम है, तो वो एक अलग टाइप की फीलिंग होती है, मतलब वो तो वो थोड़ा सा डर को एब्जॉर्ब करना आ जाता है। और झूठ मत बोलना कि यार डर नहीं लग रहा, झूठ मत बोलना। मेरे पास व्हाट्सएप मैसेजेस आ रहे हैं, सर माता रानी को प्रे करो हमारे लिए। तो आज, आज माता रानी की जो आरती है, आज शाम को मैं तो लाइव आरती देखता हूँ जैसे, तो लाइव आरती जो सीधा वैष्णो देवी से आती है and I watch it on YouTube. तो मैं प्रे करूँगा आप सब लोगों के लिए आज की आरती में कि कल आपका रिजल्ट पॉजिटिव आए और मज़ेदार रिजल्ट आए और माता रानी करे सभी लोग पास हो जाएं। मतलब मैं तो यही दिल से दुआ करूंगा कि जिन लोगों ने मेहनत की है, डेडिकेटेड बच्चे, डेडिकेशन के साथ मेहनत की है, दिल लगाकर, थोड़ा सा 19-20 हो जाता है एग्ज़ाम में सभी के साथ, कुछ आता हुआ गलत हो गया, आज याद आ रहा है, या हो सकता है कईयों को रिजल्ट वाले दिन सुबह सुबह सपना आता है कि ओहो सो एंड सो क्वेश्चन गलत हो गया था 4-5 नंबर का, ये तो गड़बड़ हो गई, तो वो घबराहट होती है, तो वो ना हो और बस निकल जाए यार। अगर किसी ने 6 महीने 8 महीने दिल लगाकर मेहनत की है तो उसका भी हो जाए, किसी का दूसरा अटेम्प्ट है तो उसका ज़रूर हो जाए। मतलब जिन्होंने वाकई अपनी गलतियों पे काम किया, गलतियों को सुधारा है, उनका ज़रूर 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 हो जाए। और जो लोग ट्रेनिंग में हैं आजकल, उनका तो बॉस भी पूछता होगा ना ऑफिस में, बॉस पूछेगा ऑफिस में कि बेटा वो ट्रेनिंग चलते चलते तुम्हारा भी तो रिजल्ट आने वाला है, और बॉस कहेगा खोलो, हम यही देखना चाहते हैं ऑफिस में कि तुम्हारा आज रिजल्ट क्या होता है, और यहीं केक मंगाएंगे, ऑफिस में केक मंगाएंगे, सब लोग खाएंगे, तुम्हारा रिजल्ट पास होगा तो बॉस की तरफ से केक आएगा या रिफ्रेशमेंट आएगी। तो मतलब वो अलग टाइप की एक फीलिंग है, नहीं वेल मज़ेदार है, that is there. 100% confidence है पास हो जाएगा, 100% कॉन्फिडेंस है। कुछ लोग तो कह रहे हैं नहीं सर 100% कॉन्फिडेंस है कि पास नहीं होगा, और अपनी गलतियाँ पता चली थी एग्ज़ाम देते हुए, अपनी कमियाँ पता चली थी एग्ज़ाम देते हुए कि एग्ज़ाम से पहले जितनी राइटिंग प्रैक्टिस करनी थी और जब आप कहते थे कि होमवर्क करो होमवर्क करो, राइटिंग प्रैक्टिस करो और रोज़ आप बोलते थे कि चैप्टर ख़त्म हो गया है, इसके पास्ट एग्जामिनेशन क्वेश्चन आंसर साथ साथ कर लेना। सर हम नहीं माने थे, आपने बहुत बोला लेकिन हम नहीं माने थे। तो वेल और लास्ट में जब राइटिंग प्रैक्टिस में गड़बड़ हुई है सर, टाइम मैनेजमेंट में गड़बड़ हुई है, वो सारी गलतियाँ समझ में आई एग्ज़ाम चलते हुए, जिनका फर्स्ट टाइम फर्स्ट शॉट था। कुछ लोगों को वेल हंड्रेड परसेंट पक्का यकीन है पास हो जाएगा, कुछ लोगों को हंड्रेड परसेंट पक्का यकीन है कि पास नहीं होगा वेल और कुछ लोगों को एट्टी परसेंट लग रहा है कि हो जाएगा, ट्वेंटी परसेंट नहीं होगा, वो डर रहे हैं। हाँ, and I tell you one thing, मैं हमेशा बोलता हूँ डर किसको नहीं लगता, मतलब या तो वो रोबोट होना चाहिए या तो वो मुर्दा है तो डर नहीं लगेगा। हाँ, जीता जागता ह्यूमन बीइंग है तो यार इतनी मेहनत करने के बाद भी थोड़ा सा डर तो लगता है। और किसी को ऐसा भी हो सकता है कि ऑल इंडिया रैंक आने ना आने का डर हो कि ऑल इंडिया रैंक ना आई तो बहुतों को ढिंडोरे पीट रखेंगी आएगी आएगी। और हर किसी को अपने अपने लेवल पे, किसी को छोटा किसी को बड़ा डर तो लगता ही है। तो आज रात को आठ बजे जूम मीटिंग में मिलते हैं सब और बातचीत करेंगे कि भाई वेल आगे डेडिकेशन के साथ पढ़ाई कैसे की जाए। अगर एक ग्रुप पास हो जाता है, वेल कल रिजल्ट आ रहा है, एक ग्रुप पास हो जाता है तो आगे कैसे करना है, शेड्यूलिंग कैसे करनी है, पास नहीं होता है तो फिर रिवीजन शेड्यूल कैसे बनाना है, दोनों ग्रुप्स देने हैं तो कैसे करने हैं, और पैरेलल में करें नहीं करें, अभी तक लेवल ऑफ प्रिपरेशन क्या है। एक ग्रुप ऑलरेडी तैयार था, एग्ज़ाम दिए थे, सेवेंटी एटी परसेंट सॉलिड ही था और नाइन्टी परसेंट सॉलिड था, मे बी हंड्रेड परसेंट सॉलिड था, एक दूसरा आजकल चल रहा है तो क्या करें। सो वेल आई से और पेशेंस uh, थोड़ी सी रखनी पड़ेगी आपको कल तक रिजल्ट आने तक। तो डर ज़रूर है और डर लगता भी है, नॉर्मल है कि डर लगता है, बट आई से पेशेंस तो थोड़ी सी रखनी पड़ेगी। और वो स्टूडेंट्स भी हैं जो पूछ रहे हैं सर ट्रेनिंग का बता दो, हमें तो पक्का मालूम है कि पास होना ही होना है, एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम निकल गया सर हमारा, हम तो प्रोफेशनल प्रोग्राम में एंट्री के लिए तैयार खड़े हैं, आगे बताओ सर, बस वो आगे A D P E D P जो भी होती है वो बताओ, और वो एक महीने की करेंगे, फिर आगे ट्रेनिंग करनी है सर ट्वेंटी वन मंथ्स की, तो सर वो भी बताओ। और अभी तो प्रोफेशनल प्रोग्राम में आएंगे तो सर अभी तो ओल्ड सिलेबस में ही एनरोल करना पड़ेगा ना, ऐसे वाले मैसेजेस भी आने शुरू हो गए हैं सर अभी तो प्रोफेशनल प्रोग्राम न्यू सिलेबस में नहीं आएंगे ना सर, अभी तो अगर प्रोफेशनल प्रोग्राम न्यू सिलेबस में, मैं ही बता देता हूँ एक अगस्त 2023 के बाद न्यू सिलेबस प्रोफेशनल प्रोग्राम का एडमिशन होगा, तो अभी तो आप प्रोफेशनल प्रोग्राम ओल्ड सिलेबस में ही एडमिशन लोगे, तो सर फिर वो उसमें क्वेश्चन आ रहे हैं सर फिर क्या हम पढ़ाइयाँ ओल्ड वाले की शुरू कर दें, तो भाई अभी आप पढ़ाइयाँ शुरू कर दोगे तो दिसंबर 2023 में आप फिर ओल्ड वाले के एग्ज़ाम दे पाओगे, नहीं तो आप एक अगस्त 2023 के बाद एनरोल करोगे तो जून 2024 में आप न्यू सिलेबस की एग्ज़ाम दे पाओगे। तो सर ट्रेनिंग अभी पंगा ले लें, ट्रेनिंग अभी शुरू कर देते हैं प्रोफेशनल प्रोग्राम की, वेल न्यू सिलेबस वाली एनरोलमेंट करवा लेंगे। अरे भाई प्रोफेशनल प्रोग्राम की न्यू सिलेबस वाली एनरोलमेंट अभी करवाओगे तो ही तो ट्रेनिंग में जाओगे, तो पहले प्रोफेशनल प्रोग्राम की वेल एनरोलमेंट तो अभी करवा लो ओल्ड सिलेबस में, ताकि अगर आपको ट्रेनिंग में भी जाना है तो ट्रेनिंग में तो घुसो और पता चले कि हाँ आप ट्रेनिंग के लिए एलिजिबल हो। तो ओल्ड सिलेबस में एनरोलमेंट तो कर, मतलब बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं यार, अलग अलग टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, तो सभी के आंसर दूंगा जूम मीटिंग के ऊपर। और किसी को व्हाट्सएप करके पूछना है तो ये व्हाट्सएप नंबर आपके सामने स्क्रीन पे है, you can ask me your questions, your doubts, your queries on WhatsApp. All the best मेरी तरफ से, दिल से। Well best of luck for your result tomorrow. और डेट वाइज शेड्यूल कुछ लोगों ने मांगला मांगा ऑलरेडी मुझसे। वेल व्हाट्सएप आने शुरू हो गए हैं, चालीस पचास व्हाट्सएप तो मैं और रिसीव कर चुका हूँ। सर डेट वाइज शेड्यूल बता दो सर, आगे रिवीजन शेड्यूल क्या बनाना है, वीक चैप्टर्स के ऊपर पहले काम करें तो मैं कहूँगा बिल्कुल वीक चैप्टर्स के ऊपर पहले काम करो, या ऐसे भी कर सकते हैं जो चैप्टर्स आपके ऑलरेडी बहुत सॉलिड स्ट्रॉन्ग हैं पहले फटाफट फटाफट वो रिवाइज करके ख़त्म कर लो जिसमें कॉन्फिडेंस लेवल बहुत हाई है, वीक चैप्टर्स के ऊपर बाद में काम कर लेना। नॉर्मली मैं बोलता हूँ वीक चैप्टर्स के ऊपर पहले काम करना चाहिए, लेकिन अगर उसमें आपको लगता है सर हमारा कॉन्फिडेंस लेवल गिर जाएगा तो वो वाला काम बाद में कर लेना, पहले अपने जो ईजी चैप्टर्स और स्ट्रॉन्ग चैप्टर्स आपके पहले से हैं उन पे काम कर लो। लेकिन राइटिंग प्रैक्टिस ज़रूर कर लेना यार, राइटिंग प्रैक्टिस में गड़बड़ मत करना जो पिछली बार आप लोगों ने की होगी शायद, जो मुझे लग रहा है। ट्रेनिंग को लेकर वेल सर हेल्प चाहिए सर, आ, हम अपना सीवी आपको दे दें, ये भी आ रहा है मेरे पास काफ़ी, ये तो आ रहा है पिछले दिनों से और रेगुलर आ रहा है। सर सीवी आपको दे दें, आप आगे कहीं फॉरवर्ड कर दोगे तो भाई मेरी जहाँ जहाँ जान पहचान है मैं तो फॉरवर्ड कर ही दूंगा। वेल लेकिन आपको पहले रिजल्ट तो आने दो, एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम पास तो होने दो, तभी तो आप एलिजिबल हो गए ट्रेनिंग में जाने के लिए। तो इन चीज़ों को लेकर बात करेंगे। और जो प्रोफेशनल प्रोग्राम में अपना आखिरी ग्रुप दे रहे हैं अभी, उनके लिए बस बेस्ट ऑफ लक विश करते हुए ये बोलूँगा, बहुत जल्दी आपको माता रानी ये बोलने का मौका दे that I am proud member of C S. जैसे मैं अपने लिए बोलता हूँ I am proud member of I C S I, I am a qualified C S, ऐसे ही आप भी बहुत जल्दी बोलो that I am well proud member of I C S I, I am a qualified company secretary. LinkedIn account बनाओ बढ़िया सा, और लिंक्डइन अकाउंट बनाकर बढ़िया बढ़िया उसके ऊपर पोस्ट करो अपनी अचीवमेंट्स, उसके बाद शुरू कर दो। तो आज जूम मीटिंग में ज़रूर आना और दिल की बातें शेयर करना, मैं भी बहुत डिटेल में बातचीत करूंगा। और मम्मी पापा को ज़रूर बता देना कि कल रिजल्ट है, जिनके मम्मी पापा को अभी तक नहीं पता है उनको ज़रूर बता देना। रिलेटिव्स को नहीं बताना अभी, रिलेटिव्स अगर पूछे भी तो उनको कहना नहीं नहीं कल नहीं आ रहा, पोस्टपोन हो गया। सो वेल आई से, खैर बोलने की ज़रूरत नहीं है, not required. फ्रेंड्स को ना तो रोल नंबर देना ना उनसे रोल नंबर <laughs> लेना, अपना कॉन्फिडेंस लेवल बनाए रखना। और फिलॉसफीज़, हाँ फिलॉसफीज़ बहुत तगड़ी वाली फिलॉसफीज़, भगवान जी को प्रे करने में लगे हुए हैं, हे भगवान इस बार पास करवा दे, हे भगवान इस बार पास करवा दे, अगली बार ना शुरू से पढ़ाई करेंगे, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। वो एग्ज़ाम्स से पहले वाली फीलिंग, एग्ज़ाम्स के बाद वाली फीलिंग, रिजल्ट से पहले वाली फीलिंग, हाँ रिजल्ट से पहले वाली फीलिंग, हे भगवान इस बार पक्का पास करवा, इस बार पास करवा दे भगवान, अगली बार हंड्रेड परसेंट बिल्कुल मस्ती नहीं मारेंगे भगवान, आगे वाले आने वाले दो ढाई महीने दिन रात पढ़ाई करेंगे, बीस घंटे बाईस घंटे पर डे पढ़ाई करेंगे, अट्ठारह घंटे पर डे तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, तो बस इस बार पास करवा दो। और एक बार भगवान जी ने पास करवा दिया, चार दिन छः दिन प्रॉमिस याद रहेगा, उसके बाद प्रॉमिस गायब। ऐसा नहीं करना यार, फिर ऐसा नहीं करना। अगर इतना दिल लगाकर प्रॉमिस करोगे तो फिर उस प्रॉमिस को मेंटेन कर लेना। कितने लोगों को लग रहा है कि हाँ आपकी दिल की बातें कुछ कुछ बीच में यहाँ टच हो रही हैं, जो दिल में ख्याल चल रहे हैं वो टच हो रहे हैं। तो आज रात को आठ बजे will be in touch, और आज तो रहेंगे, टुमारो, डे आफ्टर टुमारो बहुत सारी बातें करते रहेंगे, यूट्यूब के ऊपर भी करते रहेंगे, will keep on. लेकिन आज की मीटिंग जूम के ऊपर। थैंक यू सो मच, जय माता दी।